madhyamik 2022 के कैंडिडेट, बहुत बहुत स्वागत है आपका Ramadan Tutorial में। अगर आप madhyamik 2022 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप लोगों के लिए एबीटीए ने अपना test paper लॉन्च कर दिया है। ये test paper क्या होता है आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं इस test paper के बारे में कि ये test paper क्या है, दूसरा कि इस test paper को सॉल्व करने में आपको क्या प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ते हैं, सिर्फ प्रॉब्लम नहीं उनका Solution क्या है, और फाइनली मैं आपको वीडियो के एंड में ये बताने वाला हूं कि ये test paper आपके प्रिपरेशन में क्या वैल्यू ऐड करेंगे। तो इस वीडियो के एंड तक आप लोगों को पूरी तरीके से क्लियर होने वाला है हमारे फ्यूचर के प्लानिंग्स क्या है और आप लोग इस test paper को यूज़ करें या ना करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो डिस्कशन। बच्चों, सबसे पहले तो ये बात करते हैं कि टेस्ट पेपर्स क्या होते हैं। तो test paper दरअसल डिफरेंट स्कूल के एग्जामिनेशन के जो टेस्ट का क्वेश्चन पेपर है उनका कलेक्शन होता है। अब यहाँ पर मैं आपको थोड़ा समझाना चाहूँगा। जनरली एवरी ईयर स्टेट में डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स में अलग-अलग क्वेश्चन पेपर सेट किए जाते हैं। आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं आपके डिस्ट्रिक्ट, पूरे डिस्ट्रिक्ट के लिए एक क्वेश्चन पेपर सेट किया जाता है। इसके अलावा एबीटीए के जो टीचर्स है वो खुद एक क्वेश्चन पेपर सेट करते हैं। इस तरह से इस बुक के कंटेंट को दो भागों में डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। सेक्शन ए जिसमें डिस्ट्रिक्ट वाइज क्वेश्चन पेपर दिए गए हैं, सेक्शन बी जहां पर एबीटीए के जो टीचर्स हैं उनके क्वेश्चन पेपर दिए गए हैं। अब ये टेस्ट के पेपर्स कैसे इंपॉर्टेंट है और वो इस ईयर में कैसे डिफरेंट है, तो आप लोगों को पता होगा इस ईयर में हर स्कूल ने अपना इंटरनल क्वेश्चन पेपर मेड बनाया है। तो ये test paper का अपना इंटरनल क्वेश्चन पेपर कितना कारगर है हम इसे अभी कह नहीं सकते, कितना अप्रोप्रिएट होगा। इसलिए ज़रूरी होगा कि आप लोग अभी इस टाइम पर test paper पर ज़रूर रिलाई करें, क्योंकि ये एक्सपीरियंस टीचर्स द्वारा बनाया गया है और इसमें जो क्वेश्चंस दिए गए हैं वो बोर्ड के स्टैंडर्ड को मेंटेन करके रखे गए हैं। अब बात उठती है कि इस test paper पे एबीटीए क्यों लिखा गया है। तो जैसा कि आप नीचे में नाम पढ़ सकते हैं, ऑल बंगाल टीचर्स एसोसिएशन, यानी कि एबीटीए एक संस्था का नाम है जिसका नाम है ऑल बंगाल टीचर एसोसिएशन। ये वेस्ट बंगाल की सबसे पुरानी टीचर्स एसोसिएशन में है, तो इनका एक्सपीरियंस सबसे ज़्यादा है। इसके अलावा और भी बहुत सारे test paper पब्लिश किए जाते हैं जिसमें से डब्ल्यू बी एच ए के द्वारा, अ, डब्ल्यू बी टी ए के द्वारा किया जाता है, वेस्ट बंगाल टीचर्स एसोसिएशन। इसके अलावा और कुछ प्राइवेट कंपनीज है जो अपना सजेशंस अपने इस तरह के टेस्ट पेपर्स को पब्लिश करती हैं। तो इतना दूर तक आप लोगों को test paper की पूरी क्लैरिटी मिल चुकी है। अब सवाल उठता है कि ये test paper में क्या प्रॉब्लम आपको फेस करना पड़ता है। इस test paper को सॉल्व करते टाइम सबसे पहले मैं दोबारा एक बार आपको इसके बारे में बता दूं कि इसके दो सेक्शंस हैं। सेक्शन ए में आपको डिस्ट्रिक्ट के पेपर्स मिलेंगे और सेक्शन बी में जो आपको पेपर्स मिलने वाले हैं वो सारे एबीटीए के जो एक्सपीरियंस टीचर्स के बनाए हुए सेट किए हुए पेपर्स है वो एबीटीए के पेपर्स है। क्लियर? अब सवाल उठता है इन पेपर्स में प्रॉब्लम क्या है। इन पेपर्स में ये प्रॉब्लम है कि इनमें से मैक्सिमम पेपर आपको मिलेगा बंगाली में, यानी कि अगर किसी को बंगला पढ़ना नहीं आता है या बंगाली टर्मिनोलॉजीज के बारे में नहीं पता है तो वो इन पेपर्स को सॉल्व नहीं कर पाएगा।
अब सवाल उठता है इसका Solution क्या है। इसका Solution बड़ा सिंपल सा है। हम यहाँ Ramadan Tutorial में आप लोगों को इसका Solution प्रोवाइड करेंगे। ऑब्वियस सी बात है, जब ये Solution सीरीज स्टार्ट की जाएगी तो सारे बांग्ला के पेपर को इंग्लिश में ट्रांसलेट करना और हिंदी में ट्रांसलेट करना, ताकि उर्दू हिंदी बंगाली साथ मतलब हिंदी इंग्लिश और उर्दू मीडियम के स्टूडेंटों को सारे तरीके से समझ में आए, उसके बाद उनका आंसर डिस्कशन करना। तो काफ़ी मेहनत होने वाली है बैकएंड में, जो मैं अकेले करने वाला हूँ। यहाँ पर मुझे आप लोगों की हेल्प की बहुत ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप लोग हेल्प करना चाहते हैं तो टीम Ramadan Tutorial वाले ग्रुप में जुड़ सकते हैं, जहां पर हम सभी मिलकर अपनी इस स्टडी को अप्रोप्रिएट बनाने की कोशिश करते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाके ज्वाइन करें। खैर, अब आगे बढ़ते हैं कि अगर हम लोग इस test paper का Solution स्टार्ट कर देंगे तो ये क्या वैल्यू ऐड करेगी हमारे प्रिपरेशन में, चलिए इसे समझते हैं। madhyamik west bengal board का जो एग्जामिनेशन होता है, ये बोर्ड का एग्जामिनेशन है, तो काफ़ी स्टैंडर्ड लेवल का एक क्वेश्चन पेपर सेट होगा। इस क्वेश्चन पेपर में आप लोगों को कोई एक सजेशन पब्लिश कर दिया जाए जिस सजेशन पे आप लोग रिलाई करें, तो ऐसा तो कहना थोड़ा मुश्किल होता है कि किस सजेशन पे आप रिलाई कर सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा, जब आप ABTA को सॉल्व करेंगे तो आप लोगों को हर उस स्टैंडर्ड क्वेश्चन टाइप के बारे में आइडिया मिलेगा जो बोर्ड के पेपर सेट करते हैं, क्योंकि या तो WBTA या फिर ABTA, ये वो टीचर्स एसोसिएशन है जो बोर्ड के क्वेश्चन पेपर सेटर्स हैं, तो इन्हीं के द्वारा दिए गए क्वेश्चंस का सिलेक्शन किया जाता है। अगर आप इनके क्वेश्चंस को यहाँ सॉल्व करेंगे तो बहुत चांसेस है कि आप वहाँ के लिए बहुत अच्छा प्रिपरेशन कर पाएंगे। I hope आपको ये जरूर समझ आ गया कि क्या वैल्यू ऐड करने वाली है ABTA का सजेशन सॉल्व करना आपके madhyamik preparation में। यानी कि अगर आपकी तैयारी पूरी हो चुकी है तो ये आपको हेल्प करेगा टू नो कि आपकी तैयारी कितनी परसेंट हो रखी है। आपके एंड से मे बी वो हंड्रेड परसेंट है, लेकिन क्या आपने सारे डिटेल्स को, बारीक डिटेल्स को सही से कवर किया है या नहीं, वो ये बुक आपको बताएगी। तो ABTA का test paper solve करना आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। I hope कि आपको ये सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। अब अगर आप चाहते हैं कि मैं आप लोगों को ये सजेशन पब्लिश करके दूं, इस test paper का Solution प्रोवाइड करूं, बैक एंड में ये मेहनत करूं, तो उसके लिए आपका सपोर्ट हमेशा इसी तरह से बरकरार रहना चाहिए। मुझे उम्मीद है कि आप लोग उतना ही प्यार देंगे इन वीडियोस को जितना आप लोगों ने पिछले वीडियोस को दिया हुआ है, ताकि मैं सजेशन सीरीज को कंटिन्यू करूं।
तो ये था हमारा क्लियर है।
हमारा आज का वीडियो जिसमें हम लोगों ने आपको ABTA के test paper के बारे में बताया कि test paper क्या होता है और ABTA का test paper क्या होता है, आपको समझ आ चुका है। अगर आप दूसरे test paper के बारे में जानना चाहते हैं तो आप उसे भी सर्च कर सकते हैं, उसे भी परचेज कर सकते हैं। Test paper के बाद दूसरा क्वेश्चन कि क्या Problems इसमें आते हैं और उसका Solution क्या है, आपको वो भी पता चल गया, और ये आपके madhyamik preparation में क्या वैल्यू ऐड करेगी। एवरीथिंग is clear. तो आज हम यही वीडियो को अपना टर्मिनेट करते हैं। अगले वीडियो में मिलेंगे जहां पर मैं आप लोगों को इसका Solution प्रोवाइड करते हुए मिलूंगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then do take care everyone.